हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो ग्लेनमार्क के financial year 2020 के Q1 के रिजल्ट्स आ चुके हैं और वो काफ़ी चौंकाने वाले हैं। सो आइए इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे और देखेंगे ग्लेनमार्क का अगला मूव क्या हो सकता है। सो गाइस, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो नेट सेल्स में इनके आपको दिखेगा, अगर मैं इसे थोड़ा सा जूम कर दूँ तो आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि नेट सेल्स में जो अभी का वो जो रिज़ल्ट है वो ऑलमोस्ट 16,524 मीन्स 16,524 का इस बार इनको Profit हुआ है। ये सारे के सारे करोड़ में है फ्रेंड्स। और अगर आप पिछले से कंपैरिजन करिए तो ये 15,000 था पिछली बार, 15,616 के करीब, और इस बार का जो है वो है 16,524 करोड़ का। सो इस बार आपको मीन्स रिटर्न अच्छा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और अभी अगर आप इन दोनों से कंपेयर करिए तो इस बार का ऑब्वियसली सी बात है बढ़ा हुआ है। बट यहाँ पे अदर ऑपरेटिंग इनकम में अगर आप देखेंगे तो इनका पिछली बार 460 था और इस बार 304 है। सो अगर आप इससे कंपेयर करिए तो काफ़ी गिरावट आपको इसमें देखने को मिली है। बट अगर हम इसमें मीन्स इससे भी कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट उसमें भी हमको गिरावट ही देखने को मिली है। बट यहाँ पे एक जो अच्छी बात वो है कि नेट सेल्स में इनकी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। सो फ्रेंड्स, अब इनके खर्चे के बारे में बात कर लेते हैं, एक्सपेंसेस के बारे में। तो इनका अगर आप एक्सपेंसेस देखेंगे तो परचेज ऑफ स्टॉक्स और कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली टोटल एक्सपेंसेस देखते हैं और टोटल एक्सपेंसेस में आपको दिखेगा कि इनके जो हैं वो खर्चे जो हैं वो इस बार कम हुए हैं। पिछली बार 15,000 था, इस बार जो कि 13,000 मीन्स 12,699 का है। तो अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला है इसमें, जो कि अच्छी बात है। अगर उनके खर्चे अगर कम होते हैं तो ये एक अच्छी, एक पॉजिटिव चीज़ होती है फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, अब हम लोग यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बात जो है डिस्कस करने वाले हैं, profit oblique before exponential scheme and taxes. तो इसमें आपको दिखने को मिलेगा कि यहाँ पे इनको जो है ऑलमोस्ट पिछले से पिछला था 3539 का था फ्रेंड्स, और इस बार जंप देखने को मिला है 5478। सो काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला है इनके मीन्स Profit में, और ये एक बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप पिछले दो क्वार्टर से कंपेयर करिए तो जो इस साल का इस बार का क्वार्टर है वो काफ़ी इम्प्रूवमेंट आपको इनके देखने को मिला है फ्रेंड्स।
और अगर हम बात कर लें Profit बिफोर टैक्स की, तो वो भी आपको इंक्रीजमेंट देखने को मिला है पिछले क्वार्टर से। सो बहुत ही अच्छी बात है ग्लेनमार्क के लिए, और अगर आप होल्डर हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। सो इसका 5758 हो गया है अगर पिछले से कंपेयर करिए, पिछले का था 3725, तो ऑलमोस्ट आपको इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। और अगर उससे भी पिछला कंपेयर करिए तो ऑलमोस्ट आप बहुत ही अच्छे मीन से इस बार इनको Profit की अच्छा खासा दबा के Profit हुआ है। अब फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे EPS की, अर्निंग पर शेयर। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण वो होता है फ्रेंड्स, तो इसको भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। और अगर आप इन पे पिछले दो क्वार्टर से देखिए तो 8 था, फिर 12 हुआ और इस बार 16 हुआ है, तो लगातार आपको इंक्रीजमेंट देखने को मिला है फ्रेंड्स। सो ये काफ़ी अच्छी बात है। और इसमें आपको बहुत ही मीन्स इनके क्वार्टर के जो रिजल्ट्स आए हैं दमदार आए हैं फ्रेंड्स। क्वार्टर में कोई भी दिक्कत नहीं है, बेहतरीन रिजल्ट है। जितना पैंडेमिक वैंडेमिक वाला जो भी सिचुएशन था, हालांकि फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ में से उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ा था कोरोना का, बट तब भी अगर आप देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सारी चीज़ें बंद थी, तो इम्पैक्ट तो कहीं ना कहीं पड़ना था, बट यहाँ पे कोई भी इम्पैक्ट जो है इसके ऊपर नहीं पड़ा हुआ दिखा है। अब आइए देखते हैं, थोड़ा चार्ट देखते हैं हम लोग।
सो फ्रेंड्स, अगर आप इनके चार्ट में अगर आप देखेंगे तो ये कॉन्टिन्यूसली अप ट्रेंड में है अभी का, और वन डे का चार्ट मैं यहाँ पे आपको लगा के दिखा रहा हूँ। और अगर आप देखेंगे तो इसका ये वाला पॉइंट रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, जो कि है ऑलमोस्ट 480 समथिंग का है, और 484, सो 484 मीन्स 485 आप रख सकते हैं। तो 485 को अगर ये क्रॉस करेगा मीन्स आने वाले मंडे अगले वीक में आपको ये एरिया जो है 485 का एरिया आपको क्रॉस होते हुए दिखेगा फ्रेंड्स, 485 का। सो एक बार इस रेंज के बाहर आप निकलने दीजिए और मोस्ट प्रोबेबली ये निकलेगा। ये इसके जो क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं काफ़ी अच्छे, इनको Profit वगैरह हुआ है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये काटेगा ऊपर की तरफ और भागेगा। तो फ्रेंड्स ये ऑलमोस्ट जो पहला इसका लेवल रहने वाला है वो है 550 का फ्रेंड्स। 550 के पहले ये नहीं रुकेगा। ऑलमोस्ट बहुत ही अच्छा सॉलिड ट्रेंड है। यहाँ से पूरा का पूरा यू शेप की रिकवरी हुई है और ये बहुत ही अच्छा सॉलिड रिकवरी मानी जाती है। कभी भी जो वी शेप वाली रिकवरी होती है फ्रेंड्स वो उसमें स्टेबिलिटी नहीं रहती, लेकिन जब ये वाली रिकवरी होती है ये किंग होती है फ्रेंड्स। किसी भी रिकवरी की बहुत ही तगड़ी रिकवरी मानी जाती है इसको। सो फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको ये इंफॉर्मेटिव वीडियोस पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और फिर मिलते हैं एक और एक्साइटिंग वीडियो लेके। तब तक के लिए नमस्कार।